नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक बार फिर से आपके अपने चैनल Learning Empire पर मेरी यानी अनु के साथ। And as you all can see on your screen, आज का हमारा टॉपिक है Rajya Sabha. इसका part one, without any further delay let's start. और बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे दोस्तों। तो Rajya Sabha का जो निर्माण हुआ था उन्नीस सौ बावन में हुआ था और इसको काउंसिल ऑफ स्टेट भी बोला जाता है। आप सभी को पता है इंडिया में बाई कैमरल पार्लियामेंट पाई जाती है, यानी कि आपको इंडिया में लोअर हाउस भी दिखेगा और अपर हाउस भी दिखेगा। लोअर हाउस में सॉरी लोअर हाउस को लोकसभा कहा जाता है, जबकि अपर हाउस को Rajya Sabha कहा जाता है। Rajya Sabha में जो सीट है यानी जो रिप्रेजेंटेशन है वो हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी के लिए डिसाइड किया गया है और ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये पॉपुलेशन के साइज़ के आधार पर निर्धारित कर दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल, हम सभी को पता है कि यूपी में बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, तो इसलिए यूपी को Rajya Sabha में इकतीस सीट प्राप्त है, जबकि त्रिपुरा में पॉपुलेशन बहुत कम है, इसलिए त्रिपुरा को Rajya Sabha में सिर्फ एक ही सीट प्राप्त है। ये तो हो गई दोस्तों स्टेट्स की बात। अब बात करते हैं यूनियन टेरिटरीज की। तो जितनी हमारी नौ यूनियन टेरिटरीज हैं तो इन सभी यूनियन टेरिटरीज में से कई सारी यूनियन टेरिटरीज ऐसी हैं जो पॉपुलेशन के हिसाब से बहुत छोटी है और यानी कि इनको Rajya Sabha में रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल पाता है। लेकिन दो यूनियन टेरिटरीज ऐसी हैं जिनको Rajya Sabha में रिप्रेजेंटेशन मिला है, जैसे दिल्ली और पुदुचेरी। दिल्ली में Rajya Sabha, दिल्ली के लिए Rajya Sabha में तीन सीट निर्धारित कर दी गई है, जबकि पुदुचेरी के लिए Rajya Sabha में एक सीट निर्धारित कर दी गई है। इस तरीके से दोस्तों सीटों का बंटवारा किया जाता है Rajya Sabha में। अब बात करते हैं स्ट्रेंथ की। तो इसका जो कंपोजिशन है यानी इसकी जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है वो ढाई सौ मेंबर्स हो सकती है। ढाई सौ से एक भी मेंबर ज़्यादा नहीं होगा। Rajya Sabha की मैक्सिमम स्ट्रेंथ ही ढाई सौ मेंबर्स है। इन ढाई सौ मेंबर्स में से दो सौ अड़तीस मेंबर्स जो हैं इलेक्ट होके आएंगे स्टेट और यूनियन टेरिटरी से, जबकि बारह मेंबर्स जो है नॉमिनेट होके आएंगे प्रेसिडेंट के द्वारा। प्रेसिडेंट किन लोगों को नॉमिनेट करेगा? जो व्यक्ति आर्ट, लिटरेचर, साइंस या सोशल साइंस की फील्ड में डिस्टिंक्शन हासिल किए हुए होगा, सिर्फ उसी व्यक्ति को नॉमिनेट किया जाएगा, बाकी किसी को नहीं किया जाएगा। तो यानी कि इन चारों फील्ड में से यदि किसी व्यक्ति ने एक भी फील्ड में डिस्टिंक्शन हासिल की हुई है तो वही व्यक्ति नॉमिनेट करने लायक बनेगा Rajya Sabha में। अब बात करते हैं दोस्तों करंट कंपोजिशन की। तो अभी जो हमारी Rajya Sabha है उसमें दो सौ पैंतालीस मेंबर्स हैं, जिनमें से दो सौ तैंतीस मेंबर्स ऐसे हैं जो इलेक्ट होके आए हैं स्टेट और यूनियन टेरिटरी से, जबकि बारह मेंबर्स ऐसे हैं जिनको नॉमिनेट कर दिया गया है प्रेसिडेंट के द्वारा। ये जो इलेक्शन है दोस्तों Rajya Sabha का, ये सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के द्वारा होता है और ये ओपन बैलेट में होता है। अब इसको समझेंगे कि ये सिस्टम होता क्या है।
तो आप ये समझिए दोस्तों कि हम कॉमन पीपल हैं, कॉमन पीपल, हम लोगों ने क्या किया, वोट डाला और वोट डाल के अपने एरिया के एमएलए को चुना। जितने एमएलए सेलेक्ट किए गए उन सभी एमएलएज ने स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का निर्माण किया। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में कौन है? हमारे द्वारा इलेक्ट किए गए मेंबर्स हैं, यानी एमएलए हैं। ये जो एमएलए हैं अपने ही सदस्यों में से अब आगे उन सदस्यों का चुनाव करेंगे जो Rajya sabha में जाएंगे। ये जो चुनाव होगा दोस्तों ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा होगा और इसमें सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम काम करेगा, यानी कि Rajya Sabha के सदस्यों का चुनाव इनडायरेक्ट इलेक्शंस के द्वारा किया जाता है। और आप सभी को मैंने बता दिया है कि कॉन्स्टिट्यूशन ने हर स्टेट के लिए डिसाइड कर दिया है कि उस स्टेट में से कितने लोग Rajya Sabha का सदस्य बनेंगे। अब हम इंडिया के वोटिंग सिस्टम को समझने की कोशिश करते हैं। तो दो तरीके का वोटिंग सिस्टम काम करता है इंडिया में। पहला है first past the post system. मान लीजिए लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं और उन चुनाव में तीन पार्टी खड़ी होती हैं। इन तीनों पार्टीज को इस तरीके से वोट मिलते हैं कि ए को 45% वोट, बी को 35% वोट और सी को 20% वोट मिलते हैं। अब जिस पार्टी को ज़्यादा वोट मिलेंगे सिर्फ वही जीतेगी और काम खत्म। तो यानी कि ए को 45% वोट मिले हैं, यानी सरकार किसकी बनेगी, पार्टी ए की बनेगी, और बी और सी जो पार्टीज हैं ये दोनों अब हार गई हैं, इनकी सरकार अब नहीं बनेगी। तो यानी कि ये है first past the post system. इसको कह सकते हैं कि जो जीता वही सिकंदर। अब बात करते हैं प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन की। ये क्या होता है? मान लीजिए फिर से लोकसभा इलेक्शन हो रहे हैं किसी और देश में, पार्लियामेंट्री इलेक्शन हो रहा है किसी और देश में। हो क्या रहा है दोस्तों कि तीन पार्टी खड़ी हुई है, अच्छा, अगेन तीन पार्टी खड़ी हुई है। पहली पार्टी को पैंतालीस परसेंट वोट मिलते हैं, दूसरी को पैंतीस परसेंट और तीसरी को बीस परसेंट वोट मिलते हैं। अब क्या होता है दोस्तों कि पार्लियामेंट में जिस पार्टी को जितने परसेंट वोट मिलेंगे पार्लियामेंट में उस पार्टी को उतने ही परसेंट सीट मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल ए को अगर पैंतालीस परसेंट वोट मिले हैं तो पार्लियामेंट में ए को पैंतालीस परसेंट सीट मिलेगी। इसी तरीके से बी को अगर पैंतीस परसेंट वोट मिले हैं तो बी को पार्लियामेंट में पैंतीस परसेंट सीट मिलेगी और इसी तरीके से सी को पार्लियामेंट में बीस परसेंट सीट मिलेगी। ये है दोस्तों प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। अब बात करते हैं सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम की। आप इसको ये मत समझिएगा कि ये एक नए तरीके का वोट सिस्टम है, नहीं, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट एसटीवी इसको बोल सकते हैं। तो ये जो सिस्टम है ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का ही एक हिस्सा है। मेनली इंडिया में दो तरीके के वोटिंग सिस्टम चलते हैं, पहला है फर्स्ट पास्ट द पोस्ट और दूसरा है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। और ये जो एसटीवी है ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का हिस्सा है। इसको समझिए आप।
मान लीजिए कि एक लिमिट तय कर दी गई है कि आ, किसी Rajya SABha में मान लीजिए लिमिट तय कर दी गई है कि किसी व्यक्ति को यदि साठ परसेंट या पचास परसेंट वोट मिलते हैं तो ही वो व्यक्ति Rajya SABha का सांसद बनेगा, अदरवाइज वो नहीं बनेगा। तो अब इस लिमिट को प्राप्त करना है, यानी पचास प्रतिशत की लिमिट को प्राप्त करना है। अब क्या होता है, मान लीजिए दोस्तों त्रिपुरा में Rajya SABha के इलेक्शन चल रहे हैं और त्रिपुरा में मैंने आपको बताया कि सिर्फ एक ही सीट है Rajya SABha की। उस एक सीट को प्राप्त करने के लिए तीन कैंडिडेट खड़े होते हैं। ए को मिलते हैं पैंतालीस प्रतिशत वोट, बी को मिलते हैं पैंतीस प्रतिशत वोट और सी को मिलते हैं बीस प्रतिशत वोट। इस तरीके से हम ये देखते हैं दोस्तों कि ये जो पचास परसेंट का कोटा है इन तीनों कैंडिडेट्स में किसी ने पूरा नहीं किया। अब क्या करें, अब करेंगे सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम से काम। इस सिस्टम में क्या होगा दोस्तों कि जो व्यक्ति सबसे कम वोट हासिल किया है उस व्यक्ति के वोट प्रपोर बांट दिए जाएंगे बाकी कैंडिडेट्स में, ताकि इस नंबर को अचीव किया जा सके। तो हमने देखा सी को सबसे कम वोट मिले हैं, तो सी तो automatically out of the race है क्योंकि इसको बहुत कम वोट मिले हैं। सी के जो वोट हैं बीस प्रतिशत वोट इन दोनों ही कैंडिडेट्स में ये वोट जो है बांट दिए जाएंगे, यानी ए को भी टेन परसेंट वोट मिलेंगे, बी को भी टेन परसेंट वोट मिलेंगे। इस हिसाब से हम ये देखते हैं कि बी को पैंतालीस परसेंट वोट मिलते हैं और ए को मिलते हैं पचपन परसेंट वोट। इस हिसाब से क्या होता है दोस्तों कि ये जो पचास परसेंट था अब ये कोटा पूरा हो गया है क्योंकि ए को पचपन परसेंट वोट मिल गए हैं। अब क्योंकि ए ने इस लिमिट को क्रॉस कर लिया है इसलिए ए बनेगा Rajya SABha का मेंबर, जबकि बी और सी Rajya SABha के मेंबर नहीं बनेंगे। ये है दोस्तों सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम जो कि हिस्सा है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का। और दूसरा भाग, आ, दूसरा जो वोटिंग सिस्टम है वो है first past the post system. I hope आपको अब ये वोटिंग सिस्टम अच्छे से समझ में आ गया है। अब हम बात करते हैं दोस्तों क्वालिफिकेशन ऑफ Rajya SABha मेंबर की। किसी व्यक्ति को Rajya SABha का मेंबर बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए होती है? सबसे पहली और बेसिक बात यह है दोस्तों कि उसको इंडिया का सिटीजन होना चाहिए। दूसरी बात यह होनी यह है दोस्तों कि तीस साल से नीचे उसकी एज नहीं होनी चाहिए, तीस साल से ऊपर की एज ही होनी चाहिए। नेक्स्ट है कि कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट उसके अंडर में नहीं होना चाहिए। इसके बाद है कि व्यक्ति पागल या दिवालिया यानी इंसेन या बैंकरप्ट नहीं होना चाहिए। लॉ ऑफ द पार्लियामेंट के अकॉर्डिंग किसी भी व्यक्ति को जो Rajya SABha का सांसद बनना चाहता है उसको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। ऐसा व्यक्ति जो ऑलरेडी डिस्क्वालीफाई हो, हो चुका है वो Rajya SABha का मेंबर नहीं बन सकता। लास्टली पार्लियामेंट ने जितने और कानून बनाए हैं Rajya SABha का मेंबर बनने के लिए, वो सभी कानून, वो सभी शर्तें वो व्यक्ति पूरी करेगा, तभी वो व्यक्ति Rajya SABha का सांसद बनेगा, अदरवाइज नहीं बनेगा। नेक्स्ट है कि resident of the concern state एक एसेंशियल भाग नहीं है Rajya SABha का मेंबर बनने के लिए। अब बात करते हैं Rajya SABha के चेयरमैन की। तो दोस्तों लोकसभा का जो हेड होता है उसको हम बोलते हैं स्पीकर, Rajya Sabha का जो हेड होता है उसको बोलते हैं चेयरमैन। चेयरमैन कैसे इलेक्ट होता है? तो इंडिया का जो वाइस प्रेसिडेंट होता है वही बनता है Rajya Sabha का ex officio chairman. Ex officio इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो हाउस का मेंबर नहीं होता है, यानी कि Rajya Sabha का सदस्य नहीं होता है, इसलिए उसको एक्स ऑफिशियो चेयरमैन बोला जाता है। वाइस प्रेसिडेंट का काम क्या होता है? Rajya Sabha में जितनी भी मीटिंग्स होती हैं, जितनी भी प्रोसीडिंग्स होती हैं, वो उन प्रोसीडिंग्स को प्रिसाइड करता है, यानी उन सभी को वो चेयर करता है। यदि मान लीजिए वाइस प्रेसिडेंट नहीं है, यानी Rajya Sabha का चेयरमैन नहीं है, तो उसकी अनुपस्थिति में कौन काम करेगा? उसकी अनुपस्थिति में डेप्यूटी चेयरमैन काम करेगा as a chairman of Rajya Sabha. ठीक है, तो डेप्यूटी चेयरमैन कौन बनेगा? डेप्यूटी चेयरमैन वो बनेगा जिसको Rajya Sabha के लोग चुनेंगे, यानी कि Rajya Sabha के मेंबर्स हैं, Rajya Sabha के मेंबर्स ने अपने ही मेंबर्स में से एक व्यक्ति को चुन लिया जो कि डेप्यूटी चेयरमैन बनेगा Rajya Sabha का। ठीक है, अब बात करते हैं चेयरमैन ऑफ Rajya Sabha. तो श्री वेंकैया नायडू जो इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट हैं वो है Rajya Sabha के चेयरमैन, और डेप्यूटी चेयरमैन है हरिवंश नारायण सिंह। अब हम बात करते हैं प्रिविलेजेस ऑफ Rajya Sabha मेंबर, यानी कि क्या सुख सुविधाएँ मिलती है Rajya Sabha के मेंबर को। सबसे बड़ा जो प्रिविलेज है वो ये है दोस्तों कि हाउस में उनको अपने व्यूज़ एक्सप्रेस करने की पूरी फ्रीडम होती है। दूसरी जो फ्रीडम है वो ये है कि किसी भी सिविल केस में Rajya Sabha के सदस्य को अरेस्ट नहीं किया जा सकता है। यदि उसको अरेस्ट करना ही है तो सबसे पहले आपको चेयरमैन की परमिशन लेनी पड़ेगी, यानी Rajya Sabha के सदस्य को चेयरमैन की परमिशन के बिना अरेस्ट नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट ये है कि इसमें एक लिमिट है दोस्तों, यदि सेशन चल रहा है तो सेशन के दौरान उसको अरेस्ट नहीं कर सकते। दूसरी बात यह है, सेशन शुरू होने के 40 दिन पहले उसको अरेस्ट नहीं कर सकते, सेशन खत्म होने के 40 दिन बाद उसको अरेस्ट नहीं कर सकते। तो ये तीन चीज़ें हैं, ये तीन शर्तें हैं, इनको पूरा कर दिया जाए तो अरेस्ट नहीं हो सकता, इनके बाद हो सकता है। ठीक है, कोर्ट की अगर मैं बात करूं तो कोर्ट जो है पार्लियामेंट में जितनी भी प्रोसीडिंग्स होती हैं उनके ऊपर इंक्वायरी नहीं बिठा सकता कोर्ट। और लास्टली Rajya Sabha के जितने भी मेंबर्स हैं उन सभी के प्रिविलेजेस का ध्यान रखने के लिए एक स्पेशल कमेटी बनाई है जिसका नाम है कमेटी ऑफ प्रिविलेजेस। अगर हम अदर फैक्ट्स की बात करें तो Rajya Sabha एक कासी परमानेंट हाउस है, यानी कि इसको एज अ होल डिसॉल्व नहीं किया जा सकता है, इसको ख़त्म नहीं किया जा सकता है। Rajya Sabha क्या है? एक कासी परमानेंट हाउस है। Rajya Sabha को एज अ होल ख़त्म नहीं किया जा सकता है, लेकिन इसकी किसी एक सेशन को प्रेसिडेंट द्वारा प्रोरोग कर दिया जाता है, यानी कि प्रेसिडेंट के पास शक्ति है कि Rajya Sabha के किसी भी सेशन को वो ख़त्म कर सकता है, लेकिन Rajya Sabha को एज अ होल ख़त्म नहीं किया जा सकता है।
Rajya Sabha के जो मेंबर्स होते हैं उनको छः साल के लिए उनका टेन्योर होता है, छः साल के लिए वो नियुक्त किए जाते हैं। इस हिसाब से Rajya Sabha का हर एक मेंबर जो है, मान लीजिए तीन में से जो एक मेंबर होगा वो हर साल रिटायर होता है Rajya Sabha का। तो यही है कि one third of its member retire after every two years, यानी कि हर दो साल में Rajya Sabha के एक तिहाई मेंबर रिटायर होते हैं। और जो जो चुनाव होते हैं वो सिर्फ उन्हीं पोजीशंस के लिए होते हैं जो पोजीशंस खाली होती हैं, जो सीट खाली होती हैं। जिस स्टेट की, जिस यूनियन टेरिटरी की सीट खाली होगी सिर्फ उसी के लिए Rajya Sabha का चुनाव चुनाव होगा। Rajya Sabha का चुनाव इसी हिसाब से हर साल होता है। हर साल कभी किसी स्टेट में, कभी किसी यूनियन टेरिटरी के लिए Rajya Sabha के मेंबर्स का चुनाव होता है। Rajya Sabha का जो सेशन है ये कंटिन्यूअस चलता है, यानी एक के बाद एक इसके सेशन चलते हैं और इसके सेशन को कभी भी प्रेसिडेंट के द्वारा प्रोरोग किया जा सकता है, ख़त्म किया जा सकता है। यह था दोस्तों बहुत ही बेसिक जानकारी, introduction about Rajya Sabha. I hope आप लोग, आप सभी को ये पसंद आया होगा। If yes तो do like, share and subscribe our channel and press the bell icon for more updates. Most importantly stay home, stay safe, God bless you all. जय हिंद।